Brought to you by Agilis Diagnostics Agilis Diagnostics नवस्कार, राशी चक्र में आप सब का बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ प्रवेड मिस्र आईए जानते हैं आज का दिन आपका कैसा वीतेगा सबसे पहले बाद आज के पंचांकी 4 सितंबर 2024 दिन बुधवार भाद्रपद मास चल रहा है शुकल पक्ष है प्रतिपदा तिथी रहेगी सुबह 9 बज कर 46 मिनट तक इसके बाद दुतिया तिथी प्रारम हो जाएगी उत्तरा फागुनी नचत्र है चंद्रमा सिंग राशी में रहेंगे सुबह 9 बज कर 55 मिनट तक फिर कन्या में प्रवेश कर जाएगे भगवान सुर्य सिंग राशी में विराजमान है आज विजय मुहूर्त का समय होगा दो पहर 2 बज कर 26 मिनट से दो पहर 3 बज कर 17 मिनट तक दिशा शूल है उत्तर दिशा चले शुरू करते हैं आपका राशी फल सबसे पहले बाद मेश राशी की कारेशेत्र में आपको आत्म विश्वास दिखाना होगा तेजी से काम करने का दिन है नेगेटिव विचारों से बचे कुछ नया करने का मौका मिलेगा पैसा किसी को उधार ना दे व्यापार से जुड़ी उल्जने बढ़ सकती हैं जरूरी टिप विनम्रता से बात करें शुबरंग, भूरा, उपाय किसी गरीब को फल दान करें ब्रश राशी अचानक कोई अच्छी खबर मिलेगी प्रापर्टी से जुड़े काम बनेगे यात्रा से लाब का योग है खर्चों को कंट्रोल करना होगा परिवार की उल्जने कम होगी व्यापार में लाब की स्थिती बनेगी जरूरिटिप कम बोले शुबरंग सफेद उपाय किसी गरीब को भोजन दान करें मिथ उन्राशी भागय का सपोर्ट मिलेगा करियर में उन्नति के रास्ते बनेगे मन की परेशानी दूर होगी कोई शुब समाचार मिलेगा धन लाब के लिए मेहनत और बढ़ाना होगा व्यापार में और समय देने की जरूरत है जरूरिटिप बड़ा बादा किसी से ना करें शुबरंग गुलाबी उपाय गव माता को रोटी खिलाए करकराशी नेतुर्त छमता आपकी बढ़ेगी रुके हुए काम पूरे होंगे कारे छेत्र में सफलता मिलेगी भागे का साथ प्राप्त होगा घर में कलह ना बढ़ने दें व्यापार में सावधानी से फैसले करें जरूरिटिप जल्दवाजी से बचें शुबरंग सफेद उपाय किसी गरीब को चावल दान करें सिंग राशी रुके हुए काम बनेंगी आलश से काम में ना दिखाएं अपने खर्चों को कंट्रोल करें कारे को लेकर व्यस्तता रहे की करियर में तरक्की के लिए महनत बढ़ाना होगा ब्यापार में लाव का योग बन रहा है जरूरिटिप क्रोध से बचें शुबरंग मरून उपाय गायत्री मंत्र का एक सो आट पार जाब करें कन्याराशी सरकार की सहायता से काम बनेंगे अचानक कोई अच्छी खबर मिलेगी करियर को लेकर नई योजना बनेगी विदेश से संबंधित काम में सफलता मिलेगी गुसे को कंट्रोल करें व्यापार बढ़ाने के लिए महनत भी पढ़ाना होगा जरूरिटिप जल्दवाजी से बचें शुबरंग सफेव उपाय किसी गरीब को भोजन दान करें अब वक्त है आपके सवाल का हमें सवाल मिला है योगे सचदेवाजी का इनकी डेट अब बर्थ है 16.04.1990 दो पहर दो बज कर 15 मिनट का इनका जन्म है और जन्म इस्थान दिल्ली का है इनका सवाल यह कि अभी तक यह सेटल नहीं हुए है और इनका आगे आने वाला समय भविश्य कैसा है देखें जो योगेस जी जो आपने बर्थ टिटेल बताई है उस आधार पर कुंडली तयार है आपकी सिंग लगन की कुंडली है और धनुराशी है आपका जन्म मूल नचत्र के चतूर्थ चरण में हुआ है इस समय आपकी चंद्रमा की महादसा चल रही है जो अक्टूबर 2017 से शुरू हुई है और ये अक्टूबर 2017 तक चलेगी और चंद्रमा की महादसा में बुद्ध की अंतरदसा अगस्त 2023 से जन्वरी 2025 तक चलेगी चंद्रमा आपकी कुंडली में बारवे घर का स्वामी है और ये पांचवे घर में बैठा हुआ है 10 डिगरी का आप परिशान नहूं अभी चंद्रमा की महादसा बीच जाने दीजे अक्टूबर 2017 तक उसके बाद जब आपकी मंगल की महादसा शुरू होगी मंगल आपका भागय का स्वामी है उसके बाद आप बढ़िया से सिटल भी होंगे और आपका आगे आने वाला समय भी अच्छा रहेगा अभी क्या उपाय करें जिससे अभी इस्तिति अनुकूल हो जो आपके मन में बहुँ ज़ाद है चिंता है परिशानी है वो दूर हो पहला उपाय चंद्रमा से शुब फल पाने का सबसे सटीक उपाय है भगवान शिव का पूजन प्रति दिन आपके घर के पास पास जो शिव मंदिर हो वहाँ जाए नियम बना लिजे प्रति दिन जाना है सुबह सुबह जाए इश्नान करके और भगवान शिव को जल चढ़ाए चंदन का तिलक लगाए मंदिर में मिल जाएगा आपको चंदन रखा होता है उसे घिस करके तिलक लगाए बेल पत्र चढ़ाए और भगवान शिव की आरती करिए वहीं बैठकर ग्यारह माला रुद्राक्ष की माला से नमः शिवाय मंत्र का जाब करें और भोले नाथ से जो आपकी इच्छा है वो निवेदन करें ये उपाय प्रति दिन करना शुरू करिए तो आप देखेंगे पहले तो मन शान्त होगा धीरे धीरे इस्थिती भी आपके लिए अनुकूल होना प्रारंब हो जाएगी दूसरा उपाय एक सवा ग्यारा रत्ती का मुंगा मंगलवार के दिन रिंग फिंगर में सोने की अंगूखी में धारण कर लें और नियमित रूप से आप हनुमान चालीचा का पाठ करना शुरू कर दिजी सब कुछ अच्छा होने लगेगा आपकी हर परिशानी दूर होगी तो यदि आपके मन में भी सवाल हो तो कमेंट बॉक्स में अपनी बर्थ डिटेल और सवाल लिखे वहां से हम उठाएंगे और आगे आने वाले कारकरम में शामिल करेंगे तुला राशी मन की चिंता दूर होगी नए लोगों से मुलाकात होगी जल्द वाजी में कोई काम ना करें सुभाव में चिल्चिलापन ना बढ़ने दे व्यापार में बहुत ध्यान से काम करने का समय है जरूरिटिप खर्चों को कंट्रोल करें शुबरंग गुलाबी उपाय पक्षियों को दाना खिलाएं ब्रिश्चिक राशी मन को शांत रख कर काम करें रुके हुए कारे बनेंगे करियर में तरक्की के रास्ते खुलेंगे सिख्षा के छेत्र में सफलता मिलेगी अपने खान बान का ख्याल रखें व्यापार में लाब का योग बन रहा है जरूरिटिप गुस्से से बचें शुबरंग लाल उपाय किसी गरीब को भोजन दान करें धनुराशी करियर पर ध्यान देने का समय है यात्रा का योग बन रहा है रिस्तों में मधूरता बढ़े की अहंकार से बचना होगा मित्रों के भरो से कोई काम ना छोड़ें व्यापार में इस्थिती बहतर होगी जरूरिटिप एगो से बचे शुब रंग के सरिया उपाय किसी गरीब को चावल दान करें मकर राशी सरकार से जुड़े काम बनेंगे कहीं दूर से शुब समाचार मिलेगा आपका सम्मान और बढ़ेगा सेहत ठीक रहेगी फैसले लेने में देरी ना करें व्यापार में लाव का योग है जरूरिटिप जल्दवाजी से बचें शुब रंग क्रीम उपाय किसी गरीब को भोजन दान करें कुम राशी भाग का सपोर्ट मिलेगा नेतित चमता आपकी बढ़ेगी करियर के छेत्र में इस्थिती बहतर होगी संतान से खुशी मिलेगी सिहत पर ध्यान देना होगा व्यापार में उधार लेन देन से बचें जरूरिटिप क्रोध से बचें शुब रंग सफेद उपाय पक्षियों को दाना खिलाएं मेन राशी अचानक लाब होगा मेहनत से काम करना होगा करियर में उन्नती होगी वानी पर नियंत्रन रखें मित्रों पर शक ना करें व्यापार से जुड़े काम बनेंगे जरूरिटिप आलस्य से बचें शुब रंग पीला उपाय किसी गरीब को भोजन दान करें राशी चक्र में आज बस इतना ही कल फीर होगी आपसे मुलाकात जिल्लों का आज जनम दिन है जनम दिन की आपको बहुत बहुत शुब कामना है आपका आने वाला समय शुब हो नवस्कार